Hello everyone, welcome back to become English champion YouTube channel and my name is Ankush. और आज इस वीडियो में हम रीड करेंगे एक और इंटरेस्टिंग स्टोरी और इस स्टोरी के अंदर काफ़ी अच्छे इंग्लिश के स्ट्रक्चर्स यूज़ हुए हैं, प्लस वोकेबलरी काफ़ी अच्छी है। तो चलिए इसको रीड करना शुरू करते हैं। तो आज की स्टोरी है एक डॉग की स्टोरी कि एक डॉग ने अपने लिए अपने मास्टर को किस तरह से ढूंढा। तो स्टोरी का नाम है हाउ द डॉग फाउंड, कि डॉग ने कैसे ढूंढा हिमसेल्फ खुद के लिए अ न्यू मास्टर, एक नया मालिक। तो इस स्टोरी में काफ़ी स्ट्रक्चर्स यूज़ हुए हैं, तो मैं आपको साथ साथ बताता चलता हूँ। वैसे तो मैं सब कुछ करा चुका हूँ, सब कुछ सिखा चुका हूँ अपने कोर्स में। अगर आपको ज्वाइन करना है तो आप मेरे become English champion ऐप को डाउनलोड करके मेरे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी जो कोर्स के बारे में डिटेल है वैसे आपके सामने दिख ही रहा है आपको। बाकी लास्ट में बात करते हैं, अभी फोकस करते हैं स्टोरी पर। तो स्टोरी इस तरह से है। डॉग्स वर, डॉग्स थे, वंस एक बार या फिर कभी, देयर ओन मास्टर्स अपने खुद के मालिक। तो डॉग कभी खुद के मालिक थे एंड और लिव्ड रहते थे द वे उसी तरह से वोल्व्स डू जिस तरह से भेड़िए रहते हैं। तो यहाँ पे वुल्फ्स जो है, वॉल्व्स, वुल्फ मतलब भेड़िया और वुल्फ्स मतलब भेड़िए। तो वुल्फ जो है ये प्लूरल है यहाँ पे, तो ये सब्जेक्ट है और डू यहाँ पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो यहाँ पे जिस तरह से भेड़िए रहते हैं उसी तरह से रहा करते थे डॉग्स इन फ्रीडम, आज़ादी में। तो यहाँ तक का मतलब हुआ कि डॉग्स अपने ही मास्टर हुआ करते थे और उसी तरह से रहते थे जिस तरह से भेड़िए रहते हैं आज़ादी में। अनटिल जब तक, अब ये अनटिल का हमारा स्ट्रक्चर है, अनटिल जब तक नहीं, अनटिल के अंदर ही नॉट कवर होता है। तो until a dog was born, जब तक एक कुत्ता पैदा नहीं हो गया। कौन सा डॉग? Who was ill pleased, जो कि बहुत दुखी था। इल प्लीज्ड जो है ये एक ओल्ड फैशन्ड वर्ड है जिसका मतलब होता है वेरी सैड। तो ill pleased is very sad. तो जब तक ये कुत्ता पैदा नहीं हो गया जो बहुत सैड था with his way of living, अपने जीवन जीने के तरीके से। तो जो उसका लाइफ का वे था उससे वो बहुत सैड था, दुखी था। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से नोटिस करें इस पूरे सेंटेंस में यहाँ तक एक सेंटेंस बनता है। ये फ्यूचर कॉम्बिनेशन का सेंटेंस है, सॉरी पास्ट कॉम्बिनेशन, जिसमें एक ये सेंटेंस कंप्लीट होता है यहाँ तक, उसके बाद अनटिल का यूज़, फिर ये दूसरा सेंटेंस। और ये जो पहला सेंटेंस है इसके अंदर एंड को यूज़ करके दो दो सेंटेंस जोड़ रखे हैं। एक सेंटेंस यहाँ पे है पास्ट का, ये भी पास्ट का, कंपेयर कंपेयर किया है इसको प्रेजेंट से, और अनटिल के अंदर नॉट आ जाता है। और ये जो अनटिल के बाद का एक सेंटेंस है इसमें भी दो दो सेंटेंस जुड़ रहे हैं। एक तो ये पैसिव वॉइस हो गया और ये रिलेटिव प्रोनाउन हो गया। यानी कि इन शॉर्ट इसमें एक ही सेंटेंस में चार पाँच पाँच स्ट्रक्चर्स ऑलमोस्ट लगे हुए हैं, तो ये सारे मैं ऑलरेडी सिखा चुका हूँ। तो आगे पढ़ते हैं। ही वॉज सिक, वो बीमार था। अब यहाँ सिक का मतलब किस तरह का सिक होता है? सिक मतलब होता है परेशान, मतलब दिमाग से जो परेशान हो जाए उसको सिक बोलते हैं। इल बोलते हैं जब आपको कोई बीमारी लगती है। तो ही वॉज इल, अब ही की जगह आप इट भी लगा सकते हैं बिकॉज एनिमल की बात हो रही है, ही भी लगा सकते हैं। ही वॉज सिक, वो बीमार था, परेशान था, एंड और टायर्ड ऑफ, और उब चुका था। उबना मतलब टायर्ड ऑफ, तो वो थक चुका था, उब चुका था। किस चीज़ से? वॉन्डरिंग मतलब इधर उधर घूम कर। तो मैंने आपको एक लेसन कराया था, जैसे I am tired of teaching English, मैं इंग्लिश पढ़ा पढ़ा कर उब गया हूँ। I am tired of going there, मैं वहाँ जा जा कर थक गया हूँ। उसी तरह से ही वॉज सिक, वो सिक था, और he was tired of wandering, और वो घूम घूम के थक गया था, उब गया था। वॉन्डरिंग अबाउट बाय हिमसेल्फ मतलब खुद घूम घूम कर इधर उधर उब गया था। लुकिंग फॉर, ढूंढते हुए, वो घूम तो रहा था पर कैसे, लुकिंग फॉर ढूंढते हुए, लुक फॉर मतलब होता है ढूंढना, ढूंढते हुए फूड, खाने को ढूंढते हुए, एंड और अब यहाँ पे जो बीइंग है इसको आप ये मान के चले ये इसके साथ है, जैसे आप एंड से दो सेंटेंस जोड़ते हैं, he was tired of wandering and he was tired of being frightened. Be मतलब होना, फ्राइटेंड मतलब भयभीत। तो वो इधर उधर घूम घूम के उब गया था, थक गया था, और एंड बीइंग फ्राइटेंड और डर डर कर उब गया था, मतलब हार गया था। बीइंग फ्राइटेंड, फ्राइटेंड मतलब बहुत डरा हुआ, बीइंग मतलब होना। तो ऑफ के बाद अगर वर्ब लगाते हैं तो आईएनजी लगाते हैं, तो इसीलिए ये स्ट्रक्चर यहाँ पे यूज़ हुआ है टायर्ड ऑफ का। तो इन शॉर्ट इसका मतलब हुआ वो बीमार था, मानसिक बीमार था, एंड वो थक गया था इधर उधर घूम घूम के अपने लिए खाना खोजते खोजते और बहुत डरते डरते, ऑफ दोज उनसे, who were stronger than he, जो उससे मजबूत थे, स्ट्रॉन्गर थे। तो आप इसी से अंदाज़ा लगा लीजिए कि ये जो दो सेंटेंस अभी फिनिश हुए हैं, ये जो दूसरे वाला है यहाँ से यहाँ तक, ये जो है यहाँ तक, ये सिंपल है, सिंपल पास्ट टेंस, फिर एंड से जोड़ दिया और ही वॉज जो है इसके साथ भी अटैच होगा, तो ही वॉज टायर्ड ऑफ, तो ये टायर्ड ऑफ का स्ट्रक्चर आ गया। उसके बाद यहाँ पे एंड से फिर जोड़ दिया, तो ये भी टायर्ड ऑफ के साथ का स्ट्रक्चर है। और आगे देखो तो हु रिलेटिव प्रोनाउन का भी यहाँ पे कंपैरिजन है। अगर यहाँ पे आप स्ट्रॉन्गर देखो, स्ट्रॉन्गर देन, तो ये हमारा डिग्री ऑफ कंपैरिजन का लेसन है। तो हर चीज़ मेरे डिटेल में करा रखी है, आप देख लीजिएगा सभी वीडियोस जिसको भी समझ में नहीं आ रहा है। फिर से मैं कह रहा हूँ, जिनको इंग्लिश नहीं आती है और वो अगर स्टोरी को सुनेंगे, स्टोरी तो आपको समझ में आएगी लेकिन बेनिफिट नहीं होगा।
ये मैं ऑनेस्टली बोल रहा हूँ, सिर्फ स्टोरी सीख रहे हो, सुन रहे हो, बस मज़ा आ रहा है, that is not what we want. हमें चाहिए कि हम जो स्टोरी पढ़ रहे हैं तो एक एक स्ट्रक्चर, एक एक वर्ड समझ में आना चाहिए, ये समझ में आना चाहिए कैसे कैसे रूल्स लगे हैं। तो ये उन्हीं को आ सकता है, सिर्फ और सिर्फ उन्हीं को जिनको इंग्लिश आती है, जो सीख चुके हैं। तो मैं हर चीज़ सिखा चुका हूँ अपनी 500 वीडियोस के अंदर, तो आप ज़रूर मेरे कोर्स को ज्वाइन ज़रूर कर लीजिएगा अगर सीरियसली सीखना है तो। तो आगे पढ़ते हैं। ही थॉट, अब उसने सोचा, ही थॉट इट ओवर, मतलब इस बारे में उसने सोचा, किस बारे में कि यार मैं तो थक गया हूँ खाना ढूंढ ढूंढ के और डर डर के उनसे जो मुझसे स्ट्रॉन्गर है। तो ही थॉट इट ओवर, उसने इस बारे में सोचा एंड डिसाइडेड, और फैसला किया दैट कि the best thing for him, उसके लिए सबसे बढ़िया चीज़ टू डू करने के लिए वॉज, वो थी टू बिकम, बनना, द सर्वेंट ऑफ द, कि वो एक नौकर बन जाए, सेवक बन जाए, ऑफ द वन, उसका, हु वॉज स्ट्रॉन्गर, जो स्ट्रॉन्गर था, देन एनी वन ऑन अर्थ, धरती पे आ, जो भी उससे स्ट्रॉन्गर है तो उसका सेवक बन जाए। अब यहाँ पे जो ये स्टोरी है, हम किसी और की स्टोरी सुना रहे हैं, तो वो जो जो सोच रहा था उसको हमने पास्ट में लगा रखा है। तो स्टोरी सुनाते टाइम आप प्रेजेंट यूज़ कर सकते हो, बट यूज़ आपको टेंस पास्ट के करने हैं। तो उसने इस बारे में सोचा और डिसाइड किया कि सबसे बढ़िया चीज़ जो है उसके लिए करने के लिए वो है कि वो नौकर बन जाए उस एक का जो स्ट्रॉन्गर है उस व्यक्ति से, मतलब कोई भी व्यक्ति हो धरती पर उससे स्ट्रॉन्गर होना चाहिए। एंड और ही सेट आउट, और वो निकल पड़ा टू फाइंड, ढूँढने, सच अ मास्टर, ऐसा मालिक, मास्टर। और यहाँ पे वो कैब जो आ रही है सेट आउट, मतलब आप किसी प्लेस के लिए जब निकल पड़ते हैं तो सेट आउट टू लगाते हैं। और यहाँ पे आप अनटिल का स्ट्रक्चर देख लीजिए, वुल्फ्स मतलब भेड़िए हो गए, और वुल्फ मतलब भेड़िया एक, वुल्फ इज भेड़िया, भेड़िए। और इल प्लीज्ड मतलब वेरी सैड, सिक मतलब uh, बीमार, वॉन्डर मतलब इधर उधर भटकना, घूमना, और फ्राइटन मतलब बहुत डरा हुआ, और बाकी आई थिंक इजी है। तो सर्वेंट मतलब नौकर और मास्टर मतलब मालिक। तो आगे पढ़ते हैं। ही वॉक्ड एंड वॉक्ड, वो चलता गया चलता गया, क्योंकि अपने मास्टर की तलाश में है, तो ही वॉक्ड एंड वॉक्ड, वो चलता गया और चलता गया। एंड ही मैट, और वो मिला अ किन्समैन ऑफ हिज, अपने एक रिलेटिव से। अब ये किन्समैन क्या होता है?
किन्समैन एक ओल्ड फैशनड वर्ड है जिसका मतलब होता है एक रिलेटिव और जो बहुत खूंखार हो। तो किन्समैन ऑफ हिज मतलब अपने एक रिलेटिव से मिला, और उनका रिलेटिव कौन होता है? भेड़िए, क्योंकि वो कुत्ता जो है भेड़िए की तरह दिखता है, तो वो उनके किन्समैन है। तो वो एक किन्समैन से मिला, और कौन था वो? अ बिग वुल्फ, एक बड़ा भेड़िया, हु वॉज जो था, as strong as he was fierce, जो इतना स्ट्रॉन्गर था उतना ही भयंकर भी था। तो फियर्स मतलब होता है बहुत ही खतरनाक, डेंजरस, फियर्स खूनखार जिसको आप बोलते हैं, खूनखार इज फियर्स। सो वो मिला एक किन्समैन से जो कि उसका रिलेटिव था, कौन? एक बिग वुल्फ, एक भेड़िया, who was as strong as he was fierce, जितना वो खूनखार था उतना स्ट्रॉन्ग भी था। Where are you going dog, मतलब डॉग तुम कहाँ जा रहे हो? द वुल्फ आस्क्ड, तो वुल्फ ने पूछा। अब ये डायरेक्ट नरेशन है। अब direct narration, I am looking for someone, मैं किसी को खोज रहा हूँ। लुक फॉर इज ढूंढना, I am looking for someone, मैं किसी को खोज रहा हूँ, to take up service with, ताकि मैं उसकी सेवा कर सकूँ। Take up service with someone का मतलब होता है to, to become servant of someone, किसी का नौकर बनना। ये आप याद कर सकते हैं, take up service with someone मतलब किसी का नौकर बनना। तो उसने डॉग ने कहा कि मैं ढूंढ रहा हूँ किसी को to take up service with, जिसका मैं नौकर बन सकूँ। Would you like to be my master wolf, क्या तुम मेरे मालिक बनोगे वुल्फ? तो आगे क्या होता है, आई डोंट सी, मुझे ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है, वाई नॉट, कि मैं तुम्हें क्यों ना आ, अपना मतलब मैं तुम्हारा मास्टर बन जाऊँ, मतलब मुझे कोई शक नहीं है। I don't see why not, मतलब मुझे कुछ ऐसा नहीं दिख रहा है कि मैं तुम्हें आ, अपना मास्टर, तुम मुझे अपना मास्टर बना लो, तुम बना सकते हो, इन शॉर्ट ये मतलब है। द वुल्फ सेड, वुल्फ ने कहा, एंड और दिस अग्रीड अपॉन, और इस बात पे सहमति होगी, ठीक है, वो उसका मास्टर बन गया। The two of them went on together, फिर दोनों के दोनों साथ चल दिए। They walked and they walked, और वे चलते गए चलते गए, यहाँ पे एल आएगा, they walked and walked and all of a sudden, और अचानक से the wolf lifted his nose, तो वुल्फ ने, भेड़िए ने अपनी नाक ऊपर उठाई, स्निफ्ड और सूंघा, स्निफ मतलब होता है सूंघना, darted quickly off the path, और अपना जो पाथ था, अपना जो रास्ता था, क्विकली उसने डार्ट कर दिया। डार्ट मतलब मूव, हट जाना वहाँ से। तो अचानक वो चलते गए चलते गए और अचानक से वुल्फ ने अपनी नाक उठाई और सूंघा और क्विकली मूव हो गया। मूव क्विकली मतलब डार्ट क्विकली, और जो उसका पाथ थी, उसका रास्ता था, उससे वो साइड में हो गया। एंड इन टू द बुशेस, और झाड़ियों में घुस गया। एंड क्रैप्ट, और रेंगा, और रेंगने लगा डीपर, मतलब गहरे, धीरे धीरे करके सरकता हुआ रेंगता हुआ वो गहरा चला गया इनटू द फॉरेस्ट, जंगल में। अब यहाँ पे कई वर्ड सीखने के लिए इनको आप याद कर लो।
स्निफ मतलब सूंघना, कोई जानवर सूंघता है किसी को उसको स्निफ बोलते हैं। डार्ट मतलब होता है मूव, मतलब हट जाना। पाथ मतलब रास्ता। बुशेस मतलब झाड़ियाँ। और क्रीप, क्रीप की सेकंड फॉर्म क्रैप्ट, क्रीप मतलब रेंगना। और डीप मतलब गहरा, डीपर मतलब और भी गहरा। तो इन शॉर्ट वो वुल्फ ने अपनी नाक उठाई, सूंघा और जल्दी से अपने रास्ते को छोड़ दिया और झाड़ियों में घुस गया, घुस गया और रेंगने लगा, रेंग के अंदर ही अंदर घुस गया जंगल में। The dog was much surprised, जो कुत्ता था वो बहुत ज़्यादा आश्चर्यचकित हो गया। व्हाट्स कम ओवर यू, मतलब आप तुम्हें ऐसा क्या हुआ, मतलब तुम्हें किस चीज़ ने अफेक्ट किया मास्टर। कम ओवर यू इसका मतलब होता है व्हाट अफेक्टेड यू। तो what's, what's come over you is what affected you, तुम्हें किस चीज़ ने अफेक्ट किया। ये भी ओल्ड वर्ड यूज़ होता है, मे भी आजकल यूज़ होता हो, तो इसका मतलब है अफेक्ट करना। तो ये वर्ड मैंने यहाँ लिखा भी हुआ है, आपको मैं दिखा भी देता हूँ। जैसे इल प्लीज्ड लिखा है, नॉट हैप्पी, जो खुश ना हो मतलब बहुत दुखी हो। किंसमैन क्या होता है, और रिलेटिव, एक रिलेटिव जो फियर्स हो, खूनखार हो, वायलेंट हो, हिंसक हो, फ्राइटनिंग हो, भयभीत करने वाला हो। Take up service with, become the servant of, किसी का नौकर बनना। डार्ट मतलब मूव क्विकली, और come over you affect you. तो आगे देखते हैं। तो अब क्या हुआ, व्हाट्स कम ओवर यू मतलब तुम्हें मतलब क्या चीज़ है जिसने तुम्हें ऐसे प्रभावित कर दिया। ही आस्क्ड, उसने पूछा। What has frightened you so, मतलब ऐसा तुम्हें किस चीज़ ने भयभीत कर दिया है, वो क्या चीज़ है जिसने तुम्हें भयभीत कर दिया, इतना डरा दिया है। कांट यू सी, क्या तुम्हें नहीं दिख रहा है। अब ये नहीं कहेंगे क्या तुम नहीं देख सकते हो, कांट यू सी मतलब क्या तुम्हें नहीं दिख रहा है। ये लेसन मैं करा चुका हूँ, पूरा एक कंप्लीट लेसन की ये रहा क्यों लगा यहाँ पे। There is a bear out there, कि वहाँ पर एक भालू है। बेयर इज भालू, there is a bear out there, वहाँ पे एक भालू है। And he might eat up both of us, और वो हम, हम दोनों को पूरा खा जाएगा। यू एंड मी, तुम्हें और मुझे। सीइंग दैट, इसको देखकर, the bear was stronger than the wolf, कि जो भालू है वो वुल्फ से स्ट्रॉन्गर है। द डॉग डिसाइडेड, डॉग ने डिसाइड किया to take up service with him, कि वो उसका नौकर बनेगा। एंड और ही लेफ्ट द वुल्फ, और उसने भेड़िए को छोड़ दिया। एंड आस्क द बियर, और भालू से पूछा, टू बी हिज मास्टर, कि वो उसका मास्टर बन जाए। The bear agreed to this readily, जो बेयर था वो उस इस बात से अग्री हो गया बहुत ही क्विकली। एंड सेड, और कहा, लेट अस गो, चलो चलते हैं, and find a herd of cows, और जो गाय हैं उनका झुंड ढूंढते हैं। अब यहाँ पे आप याद कर लें, अ हर्ड ऑफ काउज, गायों का झुंड, रेडिली मतलब बड़े ही जल्दी, एकदम क्विकली, जल्दी से।
और take up service with someone, bear is भालू। और इसके अलावा, अ, कम ओवर यू मतलब अफेक्ट यू, फ्राइटेंड बहुत भयभीत होना या फिर अगर वर्ब है तो भयभीत करना। तो आगे पढ़ते हैं। तो let us go and find a herd of cows, चलो चलते हैं और, अ, जो गायों का ढूंढ, झुंड है उसको ढूंढते हैं। I will kill a cow, मैं गाय को, अ, किल करूँगा, एंड देन और फिर we can both eat our fill, और हम फिर उसके बाद दोनों जी भर के खा सकते हैं। Eat to eat someone's fill मतलब होता है पूरा जी भर के खाना। दे वॉक्ड ऑन, वे चलते गए, एंड सून और जल्द, saw a herd of cows और उनको एक, अ, झुंड दिखा गायों का। बट लेकिन, जस्ट एज जैसे ही, they were about to come up to it, जैसे ही वे उसके पास आने वाले थे उस झुंड के पास, ये अबाउट टू का लेसन है, जस्ट एज जैसे ही they were about to come up to it, वे उसके पास आने वाले थे, दे वर स्टॉप्ड, उनको रोक लिया गया, यानी कि वे रुक गए, किसी चीज़ के द्वारा रुके, ये पैसिव वॉइस है। तो वे दोनों रुक गए किस चीज़ से, बाय अ टेरिबल नॉइस, एक भयंकर सी आवाज़ से। तो एक आवाज़ ने उनको रोक दिया, दे वर स्टॉप्ड, उनको रोक दिया गया एक टेरिबल भयंकर नॉइस ने। The cows were mowing loudly, जो गायें थी वो बहुत ज़ोर ज़ोर से रंभा रही थी। गायें रंभाती हैं, कुत्ते भौंकते हैं, तो मो का मतलब होता है रंभाना, गायें जो बोलती हैं उसको मो बोलते हैं। तो गायें रंभा रही थी ला-, लाउडली एंड रनिंग और दौड़ रही थी, इन अ पैनिक हड़बड़ी में, इन ऑल डायरेक्शन, डायरेक्शंस हर दिशा में। तो यहाँ पे मो मतलब रंभाना, टेरिबल नॉइस मतलब भयंकर आवाज़, और अ हर्ड ऑफ काउज बताई दी है, झुंड जो होता है गायों का, और बस इतना ही है इसमें। और इन अ पैनिक मतलब हड़बड़ी में, डर में। आगे क्या हुआ, द बेयर लुक्ड आउट, अब जो ये बेयर था, भालू था, उसने खोजा और देखा बिहाइंड अ ट्री, पेड़ के पीछे से। तो उसने पेड़ के पीछे से छानबीन करी, लुकआउट होता है छानबीन करना, कि वो देख रहा है कि क्या हो गया ऐसा, तो इसलिए लुकआउट यूज़ हुआ है। जैसे किसी के अगेंस्ट लुकआउट नोटिस जारी होता है कि उसको ढूंढो वो कहाँ पर है, तो कोई भी क्रिमिनल अगर भाग जाए तो लुकआउट नोटिस जारी होता है। तो उसी तरह से अब ये बेयर जो था उसने पेड़ के पीछे, आ, छिपकर अब देख रहा है, उसको, आ, लुकआउट कर रहा है कि क्या हो रहा है। तो the bear looked out from a tree, behind a tree, उसने पेड़ के पीछे से लुकआउट किया, एंड देन और फिर ही टू रैन हेस्टली, और फिर वो भी बहुत तेज़ी से भागा, डीपर गहरे गहराई में, इनटू द फॉरेस्ट, जंगल की गहराई में, मतलब तेज़ी से भाग गया। हेस्ट का मतलब होता है जल्दी करना और हेस्टली मतलब जल्दी से।
तो इस वर्ड को भी याद कर लीजिए, एक कहावत भी आती है हेस्ट मेक्स वेस्ट, यानी कि जल्दी का काम शैतान का। तो हेस्टली यहाँ पर है एडवर्ब, जल्दी से। और तो वो जंगल में भाग गया जब उसको पता चला क्या था। अब क्या हुआ, नाउ अब why did I have to come here, मुझे यहाँ क्यों आना पड़ा। Said he to the dog, उसने डॉग से कहा। अब शायद बुक में यहाँ पे डॉग लिखा हुआ है, लेकिन मुझे ये लगता है कि यहाँ पे बेयर आना चाहिए, क्योंकि वो जो डॉग है उसको हैरानी हुई ना, क्योंकि उसको नहीं पता था कि वो मुझे यहाँ क्यों आना पड़ा, तो उसने बेयर से पूछा होगा। तो सेड द डॉग, यहाँ पे डॉग आना चाहिए, said the dog to the bear, तो डॉग ने बेयर से पूछा कि अब मुझे यहाँ क्यों आना पड़ा। उसके बाद उसको रिप्लाई मिला होगा, इट इज़ द लाइन, ये शेर है, हु रूल्स, जो शासन करता है द फॉरेस्ट, मतलब इस फॉरेस्ट का, इन दीज पार्ट्स, इन हिस्सों में। अब फिर उसके बाद डॉग ने कहा होगा the lion who is he, शेर ये कौन है। अब बेयर कह रहा है डोंट यू नो, क्या तुम्हें नहीं पता, he is the strongest beast on earth, वो इस धरती का सबसे बड़ा और मजबूत जानवर है। तो बीस्ट मतलब दानव, जानवर, और स्ट्रॉन्गेस्ट मतलब सबसे मजबूत। तो कह रहा तुम्हें नहीं पता कि वो शेर जो है स्ट्रॉन्गेस्ट एनिमल है धरती का। फिर क्या होता है, फिर उसके बाद अब आ, ये जो डॉग है वो बोलता है वेल, अच्छा तो I will say good bye to you bear, तो मैं तुम्हें गुड बाय कहूँगा बेयर, मतलब भालू, अब तो मैं फिर तुम्हें गुड बाय कहूँगा, अलविदा कहूँगा। आई वॉन्ट अ मास्टर, मुझे एक मास्टर चाहिए, who is stronger than anyone, जो किसी से भी मजबूत हो, ऑन अर्थ, धरती पर। एंड ऑफ द डॉग, और जो ऑफ चला गया डॉग होता है, मतलब वहाँ से ऑफ द डॉग, डॉग चला जाता है, और वही डॉग वेंट, और फिर वो डॉग जाता है। और यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखो तो ये जो द डॉग है ये इसके लिए भी सब्जेक्ट का काम कर रहा है और इसके लिए भी, तो ये एक अलग वे है लिखने का। एंड ऑफ द डॉग यानी कि एंड द डॉग ऑफ, तो उसी का मतलब वो डॉग चला जाता है। तो उसके बाद फिर वही डॉग वेंट, वो जाता है to ask the lion to be his master, फिर वो लायन के पास जाता है ये कहने कि वो उसका मास्टर बन जाए। The lion agreed to it, वो लायन अग्री सहमत हो जाता है इस बात से। एंड द डॉग, और जो डॉग है स्टेड विद हिम, वो उसके साथ रहता है, एंड सर्व्ड हिम, और उसकी सेवा करता है, फॉर अ लॉन्ग, लंबे समय तक, for a long long time मतलब लंबे समय तक। It was a good life, ये एक अच्छा जीवन था। And he had nothing to complain of, तो डॉग के पास कोई शिकायत नहीं थी करने को। फॉर क्योंकि there was no stronger beast, कोई भी आ, मजबूत जानवर नहीं था इन द फॉरेस्ट, जंगल में, देन द लायन, लॉयन की तुलना में। एंड नो वन डेयर्ड, और किसी की भी हिम्मत नहीं थी, टच द डॉग, कि वो डॉग को टच कर सके और ऑफेंड हिम, और उसको नाराज़ कर सके, इन एनी वे, किसी भी तरह से। बट वन डे, लेकिन एक दिन, the two of them were walking side by side, मतलब एक दूसरे के साथ साथ वो चल रहे थे, अलोंग अ पाथ, एक रास्ते के साथ साथ, that ran amid bare cliff, जो एक चट्टान के बीच से गुजरता था। क्लिफ मतलब क्या होता है, खड़ी चट्टान, एक स्टीप जो पहाड़ होती है, खड़ी चट्टान, उसको क्लिफ बोलते हैं, और एमिड मतलब बीच से। तो एक जो चट्टान खड़ी थी उनके बीच से वो गुजर रहे थे। व्हेन, जब, ऑल ऑफ अ सडन, अचानक से, द लायन स्टॉप्ड, वो शेर रुक गया। He gave a great roar, उसने बहुत तेज तेज़ी से दहाड़ लगाई, एंड और स्ट्रक द ग्राउंड एंग्रीली, और गुस्से से एंग्रीली ग्राउंड जो ज़मीन थी उस पर पंजा मारा अपना, विद हिज पो, अपने मतलब पंजे से नीचे ज़मीन पे उसने जोर के स्ट्राइक किया। तो स्ट्राइक की second form struck. With such force, तो इतनी फोर्स से उसको ग्राउंड को स्ट्रक किया गुस्से में, दैट की अ होल फॉर्म्ड, एक वहाँ पे गड्ढा बन गया, होल बन गया, देयर वहाँ। देन फिर he began to back away very quietly, तो फिर वो पीछे हटने लगा चुपचाप से। व्हाट इज़ इट, ये क्या है मास्टर, इज एनीथिंग रॉन्ग, क्या कोई गड़बड़ है? आस्क्ड द डॉग, डॉग ने पूछा सरप्राइज्ड, हैरानी से। इसके बाद आई स्मेल अ मैन, मुझे एक आदमी की स्मेल आ रही है, कमिंग दिस वे, इस तरफ आते हुए। कह रहे हैं मैं, मुझे स्मेल आ रही है किसी आदमी की इधर आते हुए। द लॉयन सेड, लॉयन ने कहा, we had better run for it, हमारे लिए बेहतर होगा कि हम यहाँ से भाग जाएं और नहीं तो we will be in trouble, हम मुसीबत में आ जाएंगे। ओ वेल देन, कह रहे ओ अच्छा तो, ओ वेल देन, ठीक है, ओ वेल मतलब अच्छा, ओ अच्छा तो then I will say good bye to you lion, मैं भी तुम्हें गुड बाय कह दूंगा lion. I want a master, मुझे एक मास्टर चाहिए, who is stronger than anyone on earth, जो धरती पर किसी से भी मजबूत हो। एंड ऑफ द डॉग, और जो वो कुत्ता चला जाता है, वेंट, फिर वो जाता है टू ज्वाइन द मैन, उस आदमी के साथ ज्वाइन होने। ही स्टेड विद हिम, जिसके साथ वो uh, रहा, एंड सर्व्ड हिम फेथफुली, और पूरी वफादारी के साथ उसकी सेवा करी। This happened long long ago, ये हुआ बहुत बहुत समय पहले, बट टू दिस डे, आज तक, द द डॉग The dog is man's most loyal servant. कह रहे हैं आज तक इन जो डॉग है मैन का सबसे वफादार नौकर है, एंड नोज और जानता है नो अदर मास्टर, किसी भी मास्टर को नहीं, मतलब और किसी भी मास्टर को नहीं जानता, यानी कि उसकी खोज पूरी हो चुकी है। तो आई होप कि आपको अब, अब तो स्टोरी समझ में आई होगी क्या थी। तो काफ़ी पैसिव वॉइस का यूज़ हुआ, एक्टिव वॉइस, अब यहाँ पे एक और स्ट्रक्चर यूज़ हुआ, देखिए हैड बेटर, हैड बेटर मतलब अच्छा होगा, ठीक है। बहुत सारे स्ट्रक्चर्स यूज़ हुए हैं। तो इन शॉर्ट आप वहाँ से सीख लीजिए मेरे कोर्स से। तो अभी ऐप को डाउनलोड कर लें, become English champion ऐप का नाम है, और लिंक दे रखा है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या फिर प्ले स्टोर से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। और स्पीकिंग प्रैक्टिस के लिए भी वहाँ पर ऑप्शन है, फेसबुक ग्रुप है जहाँ पे बच्चे डेली स्पीकिंग प्रैक्टिस करते हैं। कुछ ऐसे बच्चे हैं जो सौ सौ से ज़्यादा वीडियोस क्रिएट कर चुके हैं, अपनी बना बना कर इंग्लिश के टॉपिक्स पर बोलते हैं, वीडियो अपलोड करते हैं, और उनके पास अपना रिकॉर्ड भी है, क्योंकि जब भी वो फ्यूचर में प्रोग्रेस जितनी भी करते जाएंगे तो जब पुरानी वीडियोस को देखेंगे तो वो कंपेयर कर पाएंगे कि उन्होंने कैसे स्टार्ट किया था, क्या-क्या प्रॉब्लम थी और अब कितना इम्प्रूव हो चुका है। तो स्पीकिंग प्रैक्टिस वहाँ आप भी कर सकते हैं, बिकॉज मैंने भी स्पीकिंग प्रैक्टिस उसी ग्रुप में प्रैक्टिस कर करके अपनी इम्प्रूव की थी, and you can also do the same thing, right. तो ये है, आ, ये थी आज की हमारी वीडियो, आई होप पसंद आई होगी। और इसमें जो वोकैब है मैं हाईलाइट कर देता हूँ। तो सर्वेंट इज़ नौकर, लॉयल मतलब निष्ठावान वफादार, फेथफुली मतलब वफादारी से, और सर्व मतलब सेवा करना, हैपन मतलब घटित होना, और इसके अलावा ऑफ भी एक वर्ब हो जाती है, और इन ट्रबल मुसीबत में, और बैक अवे पीछे हट जा, हट जाना, क्वाइटली चुपचाप से, रोअर मतलब दहाड़ना, ऑल ऑफ अ सडन अचानक से, एंग्रीली गुस्से में, और स्ट्रक मतलब प्रहार करना, अटैक करना, और अटैक कहाँ पे, यहाँ पे स्ट्राइक, स्ट्राइक जैसे आप मारते हैं तो स्ट्राइक का second form struck the ground, और ऑफेंड नाराज़ करना, डेयर हिम्मत करना, इन एनी वे किसी भी तरह से, एमिड बीच में यानी कि बिटवीन, और क्लिफ, क्लिफ मतलब खड़ी चट्टान। ये स्पेशली आपको जो समुद्र होते हैं, सी होते हैं, उसके साथ में दिखती हैं खड़ी चट्टानें, उनको क्लिफ बोलते हैं। अग्री मतलब सहमत होना, बीस्ट मतलब दानव या जानवर, और इसके अलावा आई थिंक बाकी तो मैंने आपको सभी बता दिए हैं ऑलमोस्ट। तो ये थी हमारी आज की स्टोरी। अगर पसंद आई हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और ये अगर आपको वर्ड मीनिंग याद करने हैं तो कर लीजिए। इल प्लीज्ड पहले यूज़ होता था, यानी कि नॉट हैप्पी, यानी कि वेरी सैड। किंसमैन और रिलेटिव, एक ऐसा रिश्तेदार जो बहुत खूनखार हो, हिंसक हो, भयभीत करने वाला हो। Take up service with servant बनना किसी का। डार्ट मतलब move quickly, come over you, affect you. और इसके अलावा cliff a steep high rock often at the edge of the sea. तो ये थी हमारी वोकैब। तो अब मिलते हैं अगली वीडियो में। और अगर आपको मेरी बुक बाय करनी है तो नीचे लिंक दे रखा है, पेन ड्राइव कोर्स बाय करना है या फिर आपको कुछ भी बाय करना है, नीचे सभी लिंक दे रखे हैं। तो इसके बाद मिलते हैं अगली वीडियो में हमारे अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।